बात करेंगे संफार्मा के बारे में 982 पे काम काच कर रहा है और मैक्सिमम शेर्स का यही हाल हो रहा है हमने देखा है कि दिन में एक दिन की शुरुबात में अच्छी खासी गिरावट के साथ हमने दर्श देखा है इसमें अब आगी की रंडेती पूरे दिन्बर में क्या हो सकता है इसके लिए 5 दिन पहले का डेटा हमें साफ साफ बता रहा है कि मार्केट लगातार गिर रहा है गिर रहा है तो आप अगर पूटक उप्शन लेके चलेंगे इंट्राडे में तो शायद आपका बहुत जादा भला हो सकता है आप अच्छा खासा उसमें कुछ तो अच्छा कर सकते है बात रहे आप अगर कॉल के तरफ जाना चाते तो आपको थोड़ा सा पिंतजार करना पड़ेगा क्योंकि strong resistance 1000 का strong resistance अब बन चुका है इसको breakout देने के लिए थोड़ा सा वक्त लग सकता है क्योंकि market downtrend की तरफ आ रहा है इसका अगर support level की बात करते तो फिलाल support level दूर दूर तक फिलाल अच्छे से तो दिखाई ने देता लेकिन ये हमको एक support level दिखाई देता है या 9.50 का support level की यहां से यह वापस गुजर सकता है और यहां से एक reversal हमको दे सकता है तो 9.50 तक अगर नीचे गिरता है तो वेट करिए और वहां से reversal आता है तो आपके लिए फायदा वो जरूर आगे करने वाला है